सब्सक्राइब करें Fully4World YouTube channel को और साथ दिए गए बेल आइकन पर प्रेस करें ताकि हमारी न्यू तमाम आने वाली वीडियो आपको मिल सके।
अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आप देख रहे हैं Fully4World YouTube channel. मेरा नाम है आज़म और आज की इस वीडियो में हम लास्ट वीक के कुछ क्वेश्चंस लेंगे जिनके हम आपको इस वीडियो में आंसर देंगे। उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो पसंद आएगी। और वीडियो शुरू करने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि अगर आप हमारे चैनल पर न्यू हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें और वीडियो अगर आपको पसंद आती है तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें। तो चलिए फ्रेंड्स स्टार्ट करते हैं बिना टाइम वेस्ट किए। तो सबसे पहला कमेंट हमारे पास आ जाता है सईद अकबर शाह, जो कह रहे हैं कि सर रेफ्रिजरेटर में गैस फुल हो गई है या नहीं, ये हमें कैसे पता चलेगा? मतलब कि गेजेस वगैरह कुछ भी नहीं अगर लगा हो तो। वैसे तो अगर आपका पिन वाल लगा हुआ है तो आप गेज लगा कर देख सकते हैं प्रेशर आपका क्या चल रहा है। और दूसरे नंबर पर आपको नोट करना होता है उसका कंडेंसर टेम्परेचर और उसका सक्शन टेम्परेचर। सब सबसे बेहतरीन ये है कि आप जब भी रेफ्रिजरेटर को तैयार करें वो एकदम से तैयार नहीं होता, उसमें थोड़ा सा टाइम लगता है, इसी की निस्बत ज़्यादा टाइम लगता है। उसमें यह होता है कि आपके रेफ्रिजरेटर में नीचे वाली जो प्लेट है वहाँ पर आइस थोड़ी देर बाद आती है, कूलिंग देर बाद होती है। सबसे पहले जो है जहाँ पर कैपलरी होती है, जैसे ऊपर वाला हिस्सा फ्रीज़र है, तो वहाँ पर जो है जल्दी कूलिंग स्टार्ट होती है। तो आपको क्या करना है, अगर आपके पास मतलब नॉर्मल गेज है भी, लेकिन काफ़ी लोगों को कन्फ्यूजन होती है कि पता नहीं गैस पूरी हुई है कि अभी नहीं। जब तक नीचे प्लेट ना आ जाए, नीचे ठीक कूलिंग ना हो जाए, तब तक उसकी गैस पूरी नहीं होती। और दूसरे नंबर पर जब गैस पूरी हो जाएगी तो उसकी रिटर्न जो है वो चिल हो जाएगी, ठीक है, उस पर आइस नहीं आनी चाहिए। अगर हाँ उस पर आइस आ जाती है तो फिर आप यही समझें कि उसमें गैस ओवर हो चुकी है, उस सूरत में आप गैस को थोड़ी सी कम कर देंगे, रिलीज़ कर देंगे, ठीक है। और अगर आपका नॉर्मल वहाँ पर सक्शन जो है वो चिल हो चुका है तो यहाँ से ही आपको आइडिया हो जाना चाहिए कि आपके रेफ्रिजरेटर में गैस पूरी होगी, क्योंकि रिटर्न पाइप पर चिल यानी कि वो ठंडा तभी होता है जब ऊपर से कूलिंग हुई, फिर नीचे वाले हिस्से में कूलिंग हुई और फिर रिटर्न जो है कंप्रेसर को मिली, तो वहाँ पर इसीलिए चिल होता है कि नीचे भी कूलिंग हो गई है। वो आपको एक मैसेज मिल रहा है कि नीचे भी कूलिंग मुकम्मल हो चुकी है। सही चिल होना चाहिए। नॉर्मल ठंडा है तो आप थोड़ी सी गैस चार्ज करें, आइस नहीं आनी चाहिए। अगर आइस आएगी तो फिर आपकी गैस ओवर मानी जाएगी। तो अगला कमेंट हमारे पास आ जाता है ज़हीर रज़ा का, जो कह रहे हैं कि सर are चार सौ दस से रेफ्रिजरेंट जो है ये किस किस गैस से मिलकर बनी है। आर चार सौ दस से गैस जो इन्वर्टर पे आजकल मिल रही है वो मैं आपको क्लियर कर दूं कि वो दो गैसों से मिलकर बनी है, दो गैसों का मिक्सचर है, ठीक है। दो गैसें मिलकर वो एक गैस तैयार की गई है, उसमें जो है आर थर्टी टू और आर वन टू फाइव गैस जो है मिक्स है। इसीलिए जो है गैस चार्ज करते वक्त जो है इसे सिलेंडर को उल्टा रखना चाहिए, मतलब लिक्विड फॉर्म में चार्ज करनी चाहिए ताकि दोनों गैसेस जो है वो मिक्स होकर जाए। अगर आप लिक्विड में नहीं चार्ज करेंगे, किसी वजह से आपने वेपर में चार्ज कर दी गैस, तो वो क्या होगा, कोई एक गैस जो है वो ज़्यादा चली जाएगी और एक गैस कम चली जाएगी। अब इससे होगा क्या, आपको दोनों तरफ नुकसान हो जाएगा, आपका एसी जो है वो सही एफिशिएंसी पर एफिशिएंसी पर काम नहीं करेगा, कूलिंग नहीं करेगा, चोक भी हो सकता है, कोई भी प्रॉब्लम क्रिएट कर सकता है। मोस्टली चल जाते हैं लेकिन उसमें जो है कूलिंग की प्रॉब्लम रहती है, कूलिंग जो है वो काफ़ी कम हो जाती है। अब उस सूरत में आपका आपको कंप्लेन भी मिल गई कस्टमर की तरफ से, और दूसरे नंबर पर आपके पास जो सिलेंडर में गैस बची वहाँ पर भी वेस्ट होगी, क्योंकि आपने जो गैस चार्ज की है वहाँ पर कोई एक गैस ज़्यादा चली गई है और एक कम। अब सिलेंडर में जो है कोई एक गैस ज़्यादा है, अभी एक कम है, क्योंकि वहाँ पर ऐसे ही एक ज़्यादा गई है और एक कम, तो पीछे भी बैलेंस नहीं रहा, आगे भी बैलेंस नहीं रहा। तो इसीलिए जब भी गैस चार्ज करें तो आप हमेशा लिक्विड फॉर्म में चार्ज करें ताकि आपको कोई प्रॉब्लम ऐसी देखने को ना मिले। और ये दो गैसों का मिक्सचर है आर बत्तीस और आर एक सौ पच्चीस। राशिद अली हमसे पूछ रहे हैं कि सर रेफ्रिजरेटर या फिर एसी की कैपलरी अगर चोक हो तो हमें मतलब कैसे पता चलेगा कि इसकी कैपलरी ही चोक है। देखिए आपको कुछ जो है निशानियाँ मिल जाती है, अगर आपका सिस्टम जो है चोक हो रहा है तो आप वहाँ पर यही समझिए कि इसका ड्रायर फिल्टर या इसका कंडेंसर या इसका वेपोरेटर या इसकी कैपलरी सिस्टम में कहीं ना कहीं पर ब्लॉकेज है, चोक है सिस्टम, क्योंकि गैस भी पूरी है, हर चीज़ आपकी ठीक है, लेकिन फिर भी सिस्टम काम नहीं कर रहा है और रिटर्न पर चोक पर आ जाता है, तो फिर आपको ये चीज़ें चेक कर लेनी चाहिए। रेफ्रिजरेटर में भी यही होता है कि आपका प्रेशर बिल्कुल कांटा बिल्कुल ज़ीरो से भी नीचे आ जाता है, वहाँ से हमें यही पता चलता है कि ये चोक है। तो कैपलरी को वॉश करना सबसे बेहतर है, नाइट्रोजन से आप वॉश करें, और अगर आप लिक्विड से वॉश कर लेंगे तो और भी बेहतर है, मतलब जल्दी ही टाइम भी कम लगता है। तो आप आर ट्वेंटी टू का लिक्विड अगर गुजार देंगे तो वहाँ से जो है अच्छे से क्लीन हो जाएगी कैपलरी। और कैपलरी की वजह से काफ़ी जो है प्रॉब्लम्स बनती है। रेफ्रिजरेटर की कैपलरी अगर ब्लॉक है या फिर एसी कैपलरी ब्लॉक है, उससे जो है कंप्रेसर पर बहुत बड़ा इफेक्ट पड़ता है। और मोस्टली मैंने देखे हैं कंप्रेसर जल जाते हैं और टेक्नीशियंस को नहीं पता होता कि कैपलरी का मसला है, तो वो क्या करता है कि वो कंप्रेसर लाकर फिर से लगा देता है। कुछ ही महीनों बाद या कुछ ही दिनों बाद फिर से कंप्लेन आ जाती है। असल में फॉल्ट जो है वो उसके इलेक्ट्रिसिटी या कंप्रेसर किसी और जगह पर नहीं है, उसके सिस्टम में होता है, कहीं ना कहीं पर ब्लॉकेज होती है, कैपलरी जो है उसका प्रेशर बहुत ही बढ़ जाता है ब्लॉकेज होने की वजह से, तो असल प्रॉब्लम वो होती है। वहाँ पर हमें क्या करना चाहिए कि रेफ्रिजरेटर को अलग से, कंडेंसर को अलग से क्लीन कर लेना चाहिए, कैपिलरी ट्यूब को अच्छे से क्लीन कर लेना चाहिए नाइट्रोजन से या फिर लिक्विड हम गुजार लेंगे तो और भी अच्छा है। इन चीज़ों को क्लीन करके ही हमें हमेशा जो है कंप्रेसर या जो भी हम काम कर रहे हैं गैस चार्जिंग ये करनी चाहिए। अहमद शाकिर कह रहे हैं कि सर फ्लोर एसी जो है हमारे पास चार टन का, उसमें F nine A C error आ रहा है, तो हमें क्या चेक कर लेना चाहिए। देखिए इसके एरर मेरे पास एग्जैक्टली तो नहीं है, आप इंटरनेट पर सर्च कर सकते हैं कि F9 और हायर का एसी जो है उसमें क्या एरर होगा। अब यहाँ पर जो है एक चीज़ मैंने भी आपको बतानी थी, तो चलिए इस क्वेश्चन के बारे में वो भी बात हम कर लेते हैं। यहाँ पर जो है मैं आपको क्लियर करना चाहता हूँ कि पीसीबी से रिलेटेड बहुत सारे दोस्त जो है वो इंटरेस्टेड हैं काम सीखने में, तो मैं जल्द ही एक कोर्स रेडी करवा रहा हूँ जिसमें जो है आपको बेसिक जितना भी है inverter AC, non inverter AC, इनके जो पीसीबी कार्ड हैं आपको ये रिपेयरिंग करना आ जाएंगे। इसमें जितने भी कंपोनेंट्स लगे हुए हैं उस कोर्स में ये होगा कि आपको एक एक कंपोनेंट्स को टेस्टिंग करना बोर्ड के अंदर बाहर, उसका वर्किंग और कैसे फॉल्ट्स आते हैं तो कैसे हमने उसको सॉल्व करना है, तो हम सॉल्व आसानी से कर पाएंगे। तो मुझे कमेंट्स में ज़रूर बताइएगा कि आप, आप भी इंटरेस्टेड हैं, तो मैं एक दो मंथ के अंदर अंदर ही कोर्स तैयार करना चाहता हूं ताकि मुझे पता हो कि हाँ आप भी इंटरेस्टेड हैं, तो वो कोर्स आपको ज़रूर मिलेगा।
और बहुत ही सस्ता होगा, क्योंकि मैंने मार्केट में देखा है, मतलब जो पीसीबी का काम अव्वल तो कोई सिखाता नहीं है, अगर कोई सिखा भी रहा है तो वो अच्छी खासी एक फ़ीस रख रहा है उसकी। तो बिल्कुल नॉर्मल प्राइस में आपको वो कोर्स मिलेगा और उस पर आपको तमाम इलेक्ट्रॉनिक्स कंपोनेंट्स का जो है बेसिक वर्क आपको पता चल जाएगा। और इसी तरह भाई ने जैसे F9 का पूछा है, यहाँ पर ये भी चीज़ क्लियर क्लियर कर दूँ कि जब आपको बेसिक पता चल जाएगा, एक साइकिल होता है ये भी, तो आपको पता चल जाएगा कि कहाँ कहाँ से करंट ने फ्लो होना है, कैसे कैसे क्या क्या करना है, तो आपको एरर की तो टेंशन ही नहीं, नहीं होगी। मतलब एरर जो भी आएगा आप एरर को नहीं देखेंगे। हाँ, एरर अगर आपके पास पड़ा आप देखेंगे कि एरर किस चीज़ का है एग्जैक्टली आपको पता चल गया, आपको चेक करना आता है तो आप खुद ही जाकर उसको वही डायरेक्ट कंपोनेंट को ईजिली चेक कर पाएंगे। अगर आपको नहीं भी पता एरर का तो आप ईजिली वो स्टेप फॉलो करेंगे जो आपको कोर्स में बताए जाएंगे कि इसका जो जितना भी करंट है वो कहाँ कहाँ से फ्लो होता है, कहाँ पर कितने वोल्टेज आते हैं, कहाँ पर कितने वोल्टेज आते हैं। तो अगर आपको पता होगा तो आप डेफिनेटली सीधा जाकर वहाँ पर यही चेक करेंगे कि यहाँ पर वोल्टेज आ रहे हैं कि नहीं, यहाँ पर क्या होना चाहिए, यहाँ पर क्या होना चाहिए, तो फिर आप इजीली फॉल्ट को सॉल्व कर पाएंगे। तो आप मुझे कमेंट्स में ज़रूर बताइएगा, मैं जल्द ही कोर्स इंशाल्लाह लेकर आऊँगा। पर हमसे दानिश खान कह रहे हैं कि सर एसी चालू था लेकिन गैस चार्जिंग करने के बाद एसी चालू नहीं हो रहा, तो इसमें अभी आपने गैस कैसे चार्ज की वो तो मुझे नहीं पता। हाँ, अगर आपने रनिंग में जो है बहुत ओवर लिक्विड चार्ज कर दिया है तो उससे ये होता है कि कंप्रेसर के जो है वॉल के ऊपर जो है इफेक्ट पड़ता है, मतलब कंप्रेसर जो है वो हीटअप होकर ट्रिप हो जाता है, तो वो फौरी से फिर नहीं, काफ़ी देर बाद चलता है। तो अगर तो आपने गैस रॉन्ग तरीके से जो है चार्ज किया है तो फिर तो डेफिनेटली कंप्रेसर पर इफेक्ट पड़ा होगा और कंप्रेसर ट्रिप हो गया होगा। और दूसरे नंबर पर आपके वोल्टेज और कैपेसिटर वगैरह ही आपको चेक कर लेना चाहिए कि इन्हीं में प्रॉब्लम है कि नहीं। तो मोस्टली यही होता है कि गैस चार्ज करते वक्त आर ट्वेंटी टू हो या आर चार सौ दस हो, रनिंग में जब एसी चल रहा हो तो उसमें जो है बहुत ही ज़्यादा जो है लिक्विड चार्ज कर देते हैं, जिसकी वजह से कंप्रेसर ही ट्रिप हो जाता है। आप लिक्विड चार्ज करें और ईजीली स्लो चार्ज करें तो इससे ये प्रॉब्लम हो जाती है कि कंप्रेसर ट्रिप हो जाता है तो आप गैस नहीं चार्ज कर पाते। और दूसरे नंबर पर मौसम अगर ठंडा होगा तो डेफिनेटली बहुत ही जल्द आपका एसी ट्रिप हो जाएगा, क्योंकि अगर आप कूलिंग मोड पर आप सर्दियों में गैस चार्ज कर रहे हैं तो आपको प्रॉब्लम तो होगी। उस सूरत में आपको क्या कर लेना चाहिए कि आप उसका रूम टेम्परेचर सेंसर जो है वो बाहर निकालें, किसी भी गर्म चीज़ से उसको टच कर दे ताकि वो हीट सेंस करता रहे और इतनी जल्दी ट्रिप ना हो। यानी कि आप कह लेंगे माइक्रोवेव में आप एक कप लें, उसको पानी को थोड़ा सा गर्म कर लें, गर्म करने के बाद उसको सेंसर को उसमें टिप कर दें तो आपको गैस आसानी से फिर आप चार्ज कर लेंगे। तो मैंने वैसे भी बताया होगा कि सबसे बेहतरीन तरीका है एसी ऑफ ही हो, वेट के हिसाब से आप गैस लिक्विड में चार्ज कर दें, पाँच दस मिनट बाद आप एसी ऑन कर दें तो आपको कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। इसका अम्पेयर्स भी अपनी जगह खुद ब खुद सेट हो जाएंगे और उसके जो है pressure, suction pressure, discharge pressure, सब चीज़ें हर जगह पर अपनी सेट हो जाएंगी। मामा मुख्तार कह रहे हैं कि सर जी एसी के कंप्रेसर का प्रेशर कैसे टेस्ट किया जाता है। मैं वैसे रेफ्रिजरेटर के कंप्रेसर पर टेस्टिंग की बनाई हुई है मैंने वीडियो, और एक एसी के कंप्रेसर पर भी बनाई हुई है, काफ़ी टाइम पहले बनाई हुई थी। एक जल्द ही मैं न्यू भी वीडियो बना दूंगा कि एसी का कंप्रेसर जो है एसी में लगे लगे आप उसका प्रेशर कैसे टेस्ट कर सकते हैं कि कंप्रेसर की पंपिंग ठीक है, वो बैक प्रेशर तो नहीं कर रहा।
और बाहर निकाल कर कैसे हम चेक करेंगे, इस पर मैं एक डिटेल से वीडियो बना भी दूंगा और मेरी एक दो वीडियोस ऑलरेडी बनी भी हुई हैं। मोहम्मद अली कह रहे हैं कि सर फ्रिज का कंप्रेसर जल गया था, तो जब मैंने चेक किया तो फ़ैन कंप्रेसर इकट्ठे नहीं चल रहे थे और जब उन्होंने चेक किया तो फ़ैन में जो है वो दोनों तरफ जो है वो फेस आ रहा था, तो क्या प्रॉब्लम हो सकती है? देखिए इसके लिए मैंने एक वीडियो बनाई भी हुई है कि आप स्टेप बाय स्टेप कैसे जो है अपने रेफ्रिजरेटर को टेस्ट कर सकते हैं। और यहाँ पर आपके आंसर आपको जो मैं देना चाहता हूँ वो ये है कि दोनों तरफ अगर फेस आ रहा है तो यहाँ पर एक चीज़ तो क्लियर है कि यहाँ आपका न्यूट्रल जो है वो बिस है, क्योंकि फेस जो है वो क्रॉस होकर वाइंडिंग से, क्योंकि फ़ैन में वाइंडिंग होती है, वायर होती है, तो क्रॉस होकर वो दूसरी तरफ फेस आ जाता है। तो आप ये चेक करेंगे उसमें न्यूट्रल तो नहीं कहीं से कट आउट हुई, यानी कि न्यूट्रल ब्रेक तो नहीं हुई। तो मोस्टली यही हो सकता है, मुझे तो यही लग रहा है कि चांसेस के ब्रेक होगी न्यूट्रल। और दूसरे नंबर पर अगर न्यूट्रल ब्रेक नहीं है तो फिर ऐसा इसको बिल्कुल भी शो नहीं करना चाहिए। आपका फ़ैन शॉर्ट तो नहीं है, ये चीज़ चेक कर लें। इनके ऊपर मैं बहुत ही आसान वीडियोस बना चुका हूँ, फ़ैन को कैसे शॉर्टली चेक टेस्ट करनी है अपने मीटर मल्टीमीटर की मदद से, और कंप्रेसर को भी लाजमी से शॉर्टली टेस्ट करें। हो सकता है कि आपके कंप्रेसर की वजह से यहाँ पर शॉर्ट आ रही हो, तो दोनों में कोई एक चीज़ शॉर्ट भी हो सकती है या फिर जो है इसमें न्यूट्रल ब्रेक होगी। तो यहाँ पर हमारे पास एक कमेंट है कूल एयर सिस्टम, जिनकी तरफ से हमें कमेंट मिला है कि सर रेफ्रिजरेटर का कंप्रेसर है जो कि नौ एम्पेयर तक जाता है और पाँच सेकंड बाद ही ऑफ हो जाता है, तो क्या प्रॉब्लम हो सकती है? इसको फाइंड करने के लिए आप डायरेक्टली इसकी सारी वायर जो है वो उतार दें और डायरेक्ट इसको टू ट्वेंटी अपनी जो है वायर लेकर सबसे पहले इसकी शॉर्टी टेस्ट कर लें, शॉर्ट तो नहीं है और वाइंडिंग इसकी सही बता रही है। इस पर मैं वीडियो बना चुका हूँ, अगर आपको नहीं पता तो आप मेरी वीडियो लिस्ट में जाकर देख सकते हैं। वाइंडिंग भी ठीक है और शॉर्ट भी नहीं बता रहा, तो फिर आप क्या करें, इसको direct without relay without overload के आप डायरेक्ट जो है इसमें न्यूट्रल फेस दें और इसको स्टार्ट देकर रनिंग और स्टार्टिंग के दरमियान आप किसी भी स्क्रू ड्राइवर की मदद से जो शॉर्ट ना हो स्टार्ट देकर तो आप इसको फाइंड करें कि क्या जो है ये डायरेक्ट सही चल रहा है कि सेम प्रॉब्लम कर रहा है। अगर आपको डायरेक्ट स्टार्ट करना नहीं आता तो उस पर भी मेरी एक डिटेल से वीडियो बनी हुई है, तीन चार वीडियोस बनी हुई हैं इसी चैनल पर, तो आप वीडियो लिस्ट में वो भी देख सकते हैं। अगर आपका डायरेक्ट सही चल रहा है, जब आपने चेक करना है डायरेक्ट अगर सही चल रहा है तो डेफिनेटली आपकी कहीं वायरिंग पर या फिर ओवरलोड रिले कैपेसिटर इनमें ही इशू होगा, ये क्लियर हो जाएगा। और अगर आपका रेफ्रिजरेटर का कंप्रेसर डायरेक्ट ही नहीं सही चल रहा है तो इसका मतलब आप वोल्टेज वगैरह चेक कर ले, वायर वगैरह चेक कर ले, हर चीज़ ठीक है, तो फिर आपका कंप्रेसर ही ख़राब माना जाएगा, क्योंकि वो डायरेक्ट उसके पीछे और कोई चीज़ नहीं रही, वो डायरेक्ट ही नहीं सही चल रहा तो मतलब कि वो डेड है। ये सबसे आसान तरीका है, रेफ्रिजरेटर में कोई प्रॉब्लम है, रिले ओवरलोड में कोई प्रॉब्लम है या फिर कंप्रेसर में प्रॉब्लम है, इसको फाइंड करने के लिए। यहाँ पर अदील भाई कह रहे हैं कि सर मेरा एक सवाल है, रेफ्रिजरेटर में अगर गैस लीक हो जाती है तो हम प्रेशर देते हैं उसको अलग अलग से भी, तो लीकेज हमें नहीं पता चल रही, प्रेशर स्टैंड रहता है अड़तालीस घंटे प्रेशर देकर भी देख लिया, पूरे सिस्टम को भी प्रेशर देकर देख लिया ताकि कोई जॉइंट वगैरह ना लीक हो, कोई कहीं से ब्रेजिंग सोल्डरिंग हुई हो जहाँ पर जो है कॉपर के पाइप्स कैपिलरी ड्रायर फिल्टर, तो कहीं वहाँ से लीक ना हो, तो कहीं से भी लीक नहीं है। तो इसका क्या सोल्यूशन है, मतलब क्या हो सकता है, क्या गैस जो है लिक्विड फॉर्म में बैठ जाती है जब मतलब हमें प्रेशर अगर शो कम हो। तो देखिए आदिल भाई, अगर आपकी रेफ्रिजरेटर में गैस बैठी भी हुई है, रेफ्रिजरेटर जब आप ऑन करते हैं तो वो बिल्कुल अपनी जगह पर सही सर्कुलेशन पर आ जाती है, क्योंकि कंडेंसर उसका हीटअप होता है, कंप्रेसर लो प्रेशर से हाई प्रेशर में कन्वर्ट कर देता है, तो वो अपने सर्कुलेशन में आ जाती है। रही बात आपके लीकेज की, तो लीकेज फाइंड जो है आप अड़तालीस घंटे से भी ज़्यादा दे, कई बार माइनर लीकेज होती है जो कि कुछ हफ्तों बाद जाकर आपको कोई प्रेशर डाउन बताती है। तो दूसरे नंबर पर इसमें आपको जो है जब भी इसको प्रेशर देना है, मतलब कई बार क्या होता है कि हमारा गेज जो है वो प्रेशर डाउन बता देता है कि गैस लीकेज है, हालांकि रेफ्रिजरेटर लीकेज नहीं होता, तो वहाँ पर हमारी खुद की चीज़ें जो जो हमारे टूल्स हैं, लाइन गेज हो गई, वहाँ पर कहीं ना कहीं लीकेज होती है, तो आप पानी में टिप करके उसको लाजमी से देख लिया करें। तो लीकेज टेस्ट करने का सबसे बेहतरीन तरीका का जो है वो ये है, नाइट्रोजन से आप प्रेशर दें, ठीक है, एवेपोरेटर को अलग से और इसके कंडेंसर को अलग से, और उसको आप जो है मैक्सिमम अड़तालीस घंटे अगर देखते हैं तो उसमें आपको इसका अच्छा रिजल्ट लाजमी मिल जाता है कि लीकेज है या नहीं है। और अगर आपका प्रेशर आपने कहा कि नहीं गिरा तो फिर हंड्रेड परसेंट उसमें लीकेज नहीं होगी। आपके गैस चार्जिंग करते वक्त कोई प्रॉब्लम हो रही होगी तो आप इसको क्लियर करें। प्लीज़ खलील कह रहे हैं कि सर जो हमारा इन्वर्टर एसी है उसको अगर हमने जो है सर्दियों में मतलब कि हमने इसको गैस स्टोर करना है, कोई भी एसी हो सर्दियों में गैस स्टोर करनी है तो हम कैसे करेंगे, मतलब कूलिंग मोड पर रखकर करेंगे तो गैस स्टोर क्या हीटिंग मोड पर भी हो जाएगी। यहाँ पर दिल भाई सबसे बेहतरीन हल तो यही है कि आप हीटिंग मोड पर, कूलिंग मोड पर, हीटिंग मोड पर आपकी गैस स्टोर नहीं होगी, कूलिंग मोड पर जो है आपकी गैस स्टोर होगी। लेकिन अब टेम्परेचर इतना ज़्यादा है, मौसम काफ़ी सारा ठंडा है, तो मतलब आपका आउटडोर चलता ही नहीं, अगर चले भी तो फौरी से ट्रिप हो जाता है तो आप गैस नहीं स्टोर कर पाते। तो सबसे बेहतरीन इसका तरीकाकार ये है कि आप जो है कोई एक पानी यानी कि आप उसको गर्म करें और उसका रूम टेम्परेचर सेंसर जो है उसमें टिप कर दें, ठीक है, उसमें टिप कर दें, उसको मतलब हीट चाहिए सेंसर को, तो आपने उसको हीट प्रोवाइड करनी है, वो आप कैसे भी प्रोवाइड करें वो आपकी मर्जी। हाँ, आप लेटर की मदद से करेंगे तो आपको थोड़ा दूर रखना पड़ेगा ताकि सेंसर मेल्ट ना हो, ख़राब ना हो। सबसे बेहतरीन तरीका है कि आप पानी वाटर को गर्म करें और उसमें जो है आप उसको सेंसर को टिप कर दें, तो इजीली आपका एसी भी ऑन हो जाएगा। 16 पर आप टेम्परेचर रख लें, एसी भी ऑन हो जाएगा और आपकी गैस स्टोर भी हो जाएगी, तो एसी ट्रिप भी नहीं करेगा। तो सबसे बेहतरीन तरीकाकार यही है। समीर हमें कह रहे हैं कि सर एसी के कॉमन में जो है हम न्यूट्रल फेस कुछ भी देख सकते हैं। ये क्वेश्चन मुझे काफ़ी बार मिला है और काफ़ी लोग कंफ्यूज हो जाते हैं कि रेफ्रिजरेटर का कंप्रेसर हो या फिर फैन मोटर हो या फिर हमारा रोटरी कंप्रेसर हो, उसके कॉमन रनिंग स्टार्टिंग पॉइंट्स होते हैं, तो वो सोचते हैं कि शायद कॉमन पर फेस ही देना ज़रूरी है और रनिंग पर न्यूट्रल देना ज़रूरी है। कुछ लोग उल्ट समझ लेते हैं कि कॉमन पर हमने न्यूट्रल देनी है और यहाँ पर जो है हमने फेस देना है रनिंग पर। तो अगर आप एसी में देखेंगे तो जेन्युइन एसी में कई बार क्या होता है कि रनिंग पर जो है वो न्यूट्रल मिली हुई होती है या फिर रनिंग पर कई बार फेस भी मिला हुआ होता है। तो सिंगल फेस पे आपको कोई टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। रनिंग न्यूट्रल और फेज़ जो है आप चेंज भी कर देंगे। मान लीजिए हमारा कोई एसी है, ये उसकी दो न्यूट्रल फेस है और ये हमारी मेन न्यूट्रल फेस है, इसके पीछे से कनेक्शन होकर आ चुके हैं। अब न्यूट्रल फेस ये है, हमारा न्यूट्रल फेस ये है, हम ऐसे लगा दें अपना न्यूट्रल फेस या ऐसे लगा दें तो इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं होगी, ठीक है। हाँ, डीसी अगर जहाँ पर वोल्टेज आ जाते हैं, जैसे डीसी फैन मोटर हो गई या डीसी कंप्रेसर होते हैं, डीसी जहाँ पर आ जाते हैं वहाँ पर आपका एक एक पॉइंट एग्जैक्ट जगह पर लगना ज़रूरी होता है, क्योंकि डीसी वोल्टेज जो होते हैं वो डायरेक्ट करंट होता है, वो अपने यानी कि उसमें हर जो है वो चेंज नहीं होते, मतलब प्लस माइनस आपस में चेंज नहीं होता। तो इसमें जो है क्या होता है कि आपका जो फेस है और जो न्यूट्रल है उसमें पचास साठ हर्ट्ज़ होते हैं, फ्रीक्वेंसी होती है, तो वो तकरीबन जो है कुछ सेकंडों के कुछ हिस्से में जो है वो आपस में चेंज होता रहता है, तो पचास साठ बार चेंज होता है। तो ये थे आज के कुछ इंपॉर्टेंट कमेंट्स। तो अगर आपका भी कोई सवाल है तो आप इस वीडियो के नीचे जो है कमेंट करके पूछ सकते हैं। नेक्स्ट Q&A में मैं आपका भी रिप्लाई आपको इस जो नेक्स्ट Q&A होगा उसमें मिल जाएगा। तो अगर आपको वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक करें, चैनल पर नहीं हुआ तो चैनल को भी जरूर सब्सक्राइब करके जाएं। और मुझे अगर अभी तक आपने Instagram पर, फेसबुक पर फॉलो नहीं किया हुआ तो डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा, वहां पर जाकर आप मुझे फॉलो कर सकते हैं। वहां पर भी HVAC RAC से रिलेटेड आपको ऐसी ही अच्छी अच्छी information मिलती है। मैं मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much, अल्लाह हाफिज़।